पहीले जनम पूत का भयाँ बाप जनमियां पाछे बाप पूत की एक कईनारी ये अचरज कोई काछे शन्तो बोले ते चरज के मारी शद्गुरु कबीर साहिब कहते हैं ये शन्तो बोलते ही जगत की लोग मारने दोड़ते हैं दुख इस बात का है न बोलूं लोग अडंबर फैलाते हैं अंद विश्वास है लाते पाखंड दंब ये सब देख करके मन में पीड़ा होती है धर्म के नाम पर आडंबर मजहिब के नाम पर मार काट जाती पांती के नाम पर वाद भीवाद बीमानी छल कपट के नाम पर शत्य और सांती का बिनास ये सब देख करके कुछ बोलना पड़ता है और जब मैं बोलता हूँ तो लोग नाराज हो जाते हैं इस जगत में सही बात बोलना बहुत कठिने पिता जी को सही बात कह दो तो वो नाराज हो जाते हैं भाव तो मार रूट जाती है पतनी को अच्छी बात कहो तो वो दुखी हो जाती है जैसा चल रहा है वैसा चलने दो तो सब चलता रहता है डामा डोलू बभू को कुछ कंट्रोल करो तो बहू बहू बहुत बिथित हो जाती है पोता पोती को डाटो समझाओ की मॉबाइल तो मत रखा करो दूसरों से सूचना देता है ज़्यदा परेशान करी है तो जहर खा लूँगा दादा दादी भी सोचते हैं इस दुष्ट को जीने दो भले जानवर बनकर जी हमारे नाम से जहर खायेगा तो हम भी बदनाम होगे बोलनों मुश्किल है गाओं में कोई गलत काम करता है कोई बोलना नहीं चाहता उसको जो बोले वो दोस्मनी हो जाए गलत चल रहा है प्रदेश में सासन में बैठे ही लोग शासन से बंचित लोग पहले जो सासन में बैठ चुके हैं वो लोग अब पैदल होगे वो लोग उसमें भी जो सही बात बोल दे तो और सही काम करे जादा करे उसके उपर सम्मिल के तूट पड़ते हैं गिद की तरह चील की तरह सब तरफ से नोचने लग जाते हैं कुतरकना करके जोट मूट निंदा करके उसका माहूल भी गड़ते हैं कवीर सहब कहते हैं बहुत बिवेग की ओशकता है और बिवेग करना यदी आ गया याद रखना फिर बोलोगे जरूर लेकिन पहले तौलोगे फिर बोलोगे जहां बोलने से बहुत वाद बिवाद हो सकता है वहां कम बोलना चाहिए और जहां बोलने से ज्यादा ही जगड़ा हो सकता है चुप भी रह लेना चाहिए जहां मौन रहने से शांती की अस्थाबना हो सकती है तो मौन भी रहना चाहिए और गलतियां स्वेम भी नहीं करना चाहिए दूसरों का खयाल भी रखना चाहिए परिस्थतियां बदलती रहती है कंडिशन चेंज होती रहती है सिचियेशन चेंज हो जाती है लेकिन याद रखना मनुष्य का मन भी रोज रोज बदलता रहता है ये मनुष्य का मन कोई साधारण मन नहीं है इसके अंदर नाना प्रकार के विचार उदगार उठते रहते है आटोमेटिक कभी मन खुश रहता है कभी मन खिन रहता है कभी मन परसंद बहता है कभी मन दुखी रहता है कभी मन बहुत खिला हुआ रहता है और कभी मन उदास हो जाता है कभी मिरास हो जाता है शरीर के कश्ट भी मन के उपर प्रभाव डलते है परिवार के उल्जने भी मन को प्रभावित करती गरीवी भी आपके मन को प्रभावित करती बीमारी आपके मन को बिचलित कर देती इसलिए याद रखना ये मन कोई शाधर्ण नहीं मेरे गुर्देव खुई किल चेर पर जा रहे बिजिट कर रहें आश्रम का धन्यो गुर्देव नमन है श्री छमा देव को आशिरवाद है सीतल दास को बेटरी से गाड़ी चल रही है देखिए गुर्देव भर्मन कर रहे वाह रहे कबीर बढ़ के नीचे यात्रा चल रहे है गेट को पार कर रहे है विशाल देव मंदिर में जा रहे छमा देव मंदिर में उनका निवास है विशाल मंदिर में जिसका निर्वाण उन्होंने किया था वहाँ पर श्री गुर्मन देव रहते हैं उनसे मिलने जा रहे हैं वाह अपने गुर्भाई से बैट करें लगभग ढाई सो मीटर दूर गुर्भाई गुर्भाई की याद आती है चल देते हैं बचपन के साथी रोज मिल के आते हैं विश्तर पर लेटे लेटे मन में याद आते हैं कि मेरा वचपन का साथी गुर्मन देव कहां है उससे मिलने के लेटे दे खुद भी शरीर कमजोर है लेकिन मनो बनचोर है धन्यो स्रीचमादे तो इब मन के अंदर विशेश परिवर्तन बीमारी से गरीवी से अमीरी से परिस्थतियों से होते रहते हैं इसलिए विवेकवान संत कहते हैं कि परिस्थतियां तो एक जैसी नहीं रहेंगे पर आप अपनी मन को समझा कर एक जैसर रख सकते हैं एक्रस मक्ती, एक्रस बैराग, एक्रस त्याग, एक्रस ब्रमचर, एक्रस सैयम नियम, एक्रस ज्यान, एक्रस आचिरण, एक्रस सरद्धा, एक्रस मेहनत, एक्रस सिष्टम आपकी लगन एकरश लगन यदि है एकरश स्रद्धा है स्रद्धा भी साउधान न रहो तो बदलती रहती है कम ज़्यादा होती रहती है भक्ती भी कम ज़्यादा होती रहती है घर के सदस्यों के प्रती प्रेम भी कम ज़्यादा होता रहता उतार चड़ा होता है और कभी तो संसार में दो सो वरस जीने की इच्छा होती है कभी संसार में दो घंटे भी जीने की इच्छा होती है कभी संसार में फिर जन्म लेकर आऊं इसी घर में रहूं यही पत्नी मिले यही मेरी माबाब बने और यही घर मिले ऐसा भी मन में होता है कभी कभी मन उब जाता है तो मन में तुम सोचते हो अब दुबारा जनम नलो तो अच्छा है इसी जनम में खोब भर पाया हो बहुत दुख मिला है, बहुत पीड़ा मिली है और मन आपका दुखीत हो जाता है, उब जाता है तो यह सब उतार चड़ाओ जैसे शमुद्र में जौर भाटा आता है लहरे आते हैं ऐसे आपके मन में भी लहरे चलते है और लहरों में जो बह गया वो डूब जाता है और लहरों से दूर खड़ा होकर जो उन्हें देखता रहता है वो आनन्द लेता है और डूबता नहीं है शमुद्र का आनन्द उसके तट पर दूर खड़े होकर ही आता है अंदर घुश गए तो डूबने की भी संभाव मा है संसार शमुद्र है इसमें डूबो भी मत उबो भी मत अव उथले रहो परोजन गहिरे मत हाथो की खोवो हो कबीर साहिम कहते हैं उथले में रहो छिछले में रहो हलके में रहो बहुत गहिरे में मत जाओ जो हाथ में आ गया है वो इसको खोव मत संभाल के रखो पकड़ के रखो जो भक्ति मिली है जो गुरू की सेवा मिली है जो सत्संग मिला है ये खो ना जाए कहीं इसकी भी फिकर रखो जो प्रेम मिल रहा है वो प्रेम खोने न पाए उस प्रेम को निरंतर पाने के लिए अपने आपको सभाल कर रखो अपने आपको शाउधानी के बीच में चलाईए अन्य था जो भी मिला है वो खोने में भी देर नहीं लगी कितने लोगों का प्रेम भी खो गया है कुछ बचा नहीं है लोग कहते हैं बच्पन में हमारे उपर हमारे माबाब का बहुत प्रेम था लेकिन अब प्रेम नहीं रह गया अब प्रेम खो गया कुछ लोग बोलते हैं ये बेटा बच्पन में हमसे बहुत प्रेम करता था लेकिन पता नहीं क्या हो गया अब ये हमसे बोलता ही हमारे पास बैठता ही हमारी और देखता भी ले कि हम इससे कुछ पोचते हैं तो कुछ पहता ही हमसे ही रूठ गया है जब तूम किसी से रूठ जाते हो याद रखना तुम्हारा रूठना परिवार में अशांती पैदा करता है संगठन में विखरान पैदा करता है जिब तुम मनमानी करते हो तब तुम्हारी शास्था तूटती है बेवस्था भी खरती है आस्था का अंत हो जाता है जब तुम अपने से बड़ों से नवेदन करके पूँच लिते हो बड़ों को बड़ी खुशी हो जाती है और छोटों का मनोबल बड़ा हो जाता है इसलिए बुजरगों से थोड़ा सा पूँच लिया करो आज मैं अपनी गुर्दे उसे पूँच रहा था कि एक दिन आपने बताया था कि यहां कोई पेड़ लगाना है कौन सा पेड़ लगाना है तो गुर्दे बोले लीची की पेड़ लगवाती चीए तो मैंने का कहां पर लगाना है बोले जहां जगे मिले वहां लगाती चीकू के उस दिन अपने चीकू के बताया था तो गुर्दे बोले हाँ हाँ चीकू तो अमने का चीकू और लीची दोनों लगा देंगे उन से थोड़ा सा पूँछ लिया उनका मन गदगद हो गया कि एक दिन मैंने सिरल सब्दों में कहा था लेकिन अभी तक याद रखा इनोंने आज फिर से पूँछा और उसको फालो करना चाहते हैं बडों से सलाह लीजिए चिरन छोकर उनका शिरवान लीजिए छोटों समान वालों से पूरण प्रेम कीजिए अपने घर को मंदिर समझ करके रहिए नारियों में देवी का दर्शन कीजिए पुर्शों में देवताओं का दर्शन कीजिए गुर्दयों में भगवान का दर्शन कीजिए और संतों में गुर्दयों के पुजारियों का दर्शन कीजिए ये शंत गुर्देयों के पुजारी हैं, ये शंत महान रिशी मुनी हैं, ये शंत गुर्देयों के साथ ऐसे हैं, जैसे राम के साथ में लच्मन थें। पर्वती जीने सिवजी से पूछा है, गुरु के प्रती कैशी सद्धा होना चाहिए। शिवजी कहते हैं। गुरु पादुकाशन सैयादिन गुरुणायदे अभिष्ठितं। नमस्कोर वीत तत शरवं। पादा अभ्यामना अश्प्रशेते कोचिते। आये सद्गुरु आपका आगमन। इधर लाये सद्गुरु का दरश। मुझे कराईए लाईए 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 पास में आईए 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 शद्गुरु का दरश। आई राजा, आजा आये सद गुरू आपकाश श्वागतम स्वागतम, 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 स्वागतम इधर रेस निकलना है आए सद्गुरू आपका श्वागतम, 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 प्रेम से श्वागतम, नेम से श्वागतम, आईए सब गुरू आपका स्वागतम ये हैं मेरे गुर्देो ताली बजाओ तमदाली के साथ संद सब पीछे रहो साथ में पीछे गुर्दे के पीछे आईए स्ट्री छामा आपका स्वागतम आईए मानने वर आपका स्वागतम गुर्देो स्वागतम को देख रहे हैं कि मैं क्या हूँ आपने चेला को भी देख रहे हैं कि आश्मा रहे हैं श्वागतम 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 आईए सद गुरू आईए संत जी श्वागतम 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 आईए स्द गुरू वहापका स्वागतम आईे सद्गुरू, आपका स्वागतम बोड़िये सद्गुरू भगवाने की, जैए ओजिस्री छामादेव की, जैए यदा स्थान बैठ जाएं, गुर्देव दर्शन दे कर जा चुके हैं, उनके दर्शन पांकर हम दो करतार्थ हो चुके हैं साहिब बंदुरू पहले जनम पूत का बहेव, पाप जनमी आपाचे शद्गुरू कवीर साहिब कहते हैं, कि ग्रहस्था श्रम में पुत्र का भी बहुत बड़ा महत जिस ग्रहस्था के घर में पुत्र नहीं है, और पुत्री नहीं है उसका फंस वहीं से समात हो जबता है गुरू की आश्रम में शिश्चों का बहुत बड़ा महत है जिस गुरू के आश्रम में, जिस गुरू के स्त्री चरणों में शिश्च नहीं है उस गुरू के ज्यान के प्रचार प्रशार का अंत हो जाता है भविश्वें, जिस गुरू की बाणी से करोडों लोक्रतार थो रहे थे उसकी बाणी अब जन जन तक पहुचने में असमर्थ हो जाती है इसलिए गुरू सिश्च परंपरा, पिता पुत्र परंपरा, मा बेटी की परंपरा ग्रहस्थ आश्रम एक संहर्ष का आश्रम है जिस आश्रम में शमसाएं क्रमशा आती ही रहती है और विरक्त आश्रम जो शंत आश्रम है, सन्याश आश्रम बहुत कम इसमें संहर्ष होते हैं प्राया शांती रहती है इदी ग्रहस्थ आश्रम में भी विवेक जागरत हो जाएं पचास पर्शंट दुख कम हो सकते हैं लेकिन ग्रहस्थ आश्रम बहुत बड़ी जिम्मेदारियों का आश्रम है कंपलसरी वर्क ग्रहस्थ आश्रम में रहते हैं इसलिए अपने पुत्र को और पुत्री को सम्हाल कर रखी हैं शिष्ष को भी सम्हाल कर रखी हैं शिष्ष यदी महान होगा तो उन्हीं शिष्षों में से कोई शिष्ष एक दिन महान गुरू बने सभी सिष्षों के अंदर गुरू बनने की परतिभा नहीं होती है हर पुत्र बाप नहीं बन पाता है हर बेटी महान नहीं बन पाती है कुछ लोगों के शंतान का जनम ही नहीं होता है परंद हर शिष्ष को गुरू बनने का लालच भी नहीं करना चाहिए कि मैं गुरू बनौँ गुरू की गुण हों गुरू की योगिता हों तो आपका गुरू सेम आपको अध्यातेगा कि अब गुरू का कारित तुम सुरू को कितने शिष्ष मान समान के लालच में जिवर्दस्ती गुरू बनने की कोशिश करते हैं ठीक से शिष्ष नहीं बन पाएं ये ठीक से गुरू कैसे बनेगे और अध्यकरे शिष्ष अध्यकरे गुरू बनते हैं और वही अध्यकरे गुरू समाज में दुरगंद फैलाते हैं क्योंकि उनके आचरण में मजबूती नहीं वेराग्य में मजबूती नहीं श्रद्धा में द्रणता नहीं और उनका विवेक जागरत नहीं हुआ है गुरू जवर्दस्ति वहां दो बच्चे भी चार बच्चे भी प्रदेश की विवस्था को अस्त विस्थ करने में शाहेक हो जाते हैं कितनी रोड चोड़ी कीजा रही है फिर भी भीड कम नहीं हो रही है मेरे बच्च्पन में मैं देखता था मेटा डोर चलती थी जिसमें बारा लोग बाठते थी आज एसी एसी बसे चलती जिसमें 90 लोग बटती फिर भी भीड़ बहुत है किसके उपर कब आकर्मन कर दें कब जुंग आ जाए जोस आ जाए कुछ ठेकाना नहीं इसलिए CM-PM की सुरच्छा बड़ी टाइट रहती है और याद रखना हर विक्ति को सुरच्छा के घेरे में ही रहना जाए आपका जो आच्रण है ये सब से कीमती चीज़ है आपकी भक्ती आपकी शुरद्धा आपका ब्रह्मचरी आपका वेराग्य आपकी आस्था आपका प्रेम आपकी उन्नती के भारमोले ये सब आपको सुरच्छ समाल कर रखने की जरूरत है पार के सदस्यों की भी सुरच्छा आपको करने की ओशकता है संतों की सुरच्छा, गुरू की सुरच्छा, सुरच्छा की भी ओशकता है क्योंकि आप अपनी भक्ती की रच्छा की चिंता ना करो तो तुमारी भक्ती भी टगमगा सकती है सरद्भा टगमगा सकती ब्रह्मचरी खंडित हो सकता है बैरागी तूट सकता है आपकी गुरू की ब्रती आपका प्रेम इधर उधर हो सकता है आपके घर में शंगठन विखर सकता है इसलिए हर चीज की रच्छा सुरच्छा का ध्यान रखना चाहिए तभी जीवन में शफलता मिलती है और सांती मिलती है जरा चूक जाओगे जो खेल तुमने पचास साल में खड़ा किया है वो खेल के वर पांच मिनट में बिगड़ करके धुस्त भौसा बनाने में लंबी जिन्दगी गुजर जाती है आदमी जिन्दगी बर बनाता ही तो रहता है बनाते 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 जिन्दगी की शाम हो जाती है जीवन का सूरी अस्ता चल पर पहुंच जाता है, बुढ़ा पा आ जाता है, ठक जाते हैं और अपने हिसाब से लोगों ने बहुत कुछ किया है, हर आदमी बहुत कुछ किया एक आदमी गरीब है गाउं से निकल करके शहर में जा करके कुछ दुकान दारी थोड़ा बहुत करके पैसा बचा कर, कश्ट उठा कर, प्लाट लेकर, मकान बना कर खड़ा किया कोई मिलता है तो इसको अपनी कहानी सुनाता है कि कहां से कहां पहुंचे कैसे है, जीरों से हीरों बने कैसे ये बस्ती जिले में गाउं में रहते थे, दिल्ली कैसे पहुंचे, दो मकान कैसे खड़ा किया, वो कहानी सुनाता है, आसू आ जाते है लेकिन जिन पुत्रों के लिए, पत्नी के लिए, दो मकान खड़ा किये हैं, कश्ट उठाया है, वो इस शंतुष्ट नहीं है पत्नी कहते ही इससे बड़ा कोल बेकूफ नहीं, बेटा कहते हैं, ये तो बूरे मुर्ख है मुर्खता पता चल जाती है यती गाउं से निकल कर उस शहर में तुमको ना लाता तो पता चलता मुर्ख ये है कि तुम मुर्ख ये तुम्हारा हिंकार धूर्थ कहीं के अपने मावाद को भी धन्यवाद देना सीखो पती को धन्यवाद देना सीखो उनके संघर्स और कष्टों को देखना सीखो और उनको जब तुम धन्यवाद दोगे उनकी मिहनत को धन्यवाद दोगे तो उनकी ठकान उतर जाएगी और टेंसन चिंता खत्म होगी उनकी मुकमंडल पर ताजी मुश्कान आ जाएगी इसलिए उनको धन्यवाद देखना मेरे गुर्देओं कह रहे थे कि 200 रुपे हमारे पास नहीं थे एक दिल तो 200 रुपे के कारण चार एकड़ जमीन हमारी चली गई आश्रम की 200 रुपे की तंगी थे कभी उन्होंने बरफी और पेना खरीद के खाया नहीं वही भुने चना नमक से लोटी पर बाट के ले जाते थे पुराने कपड़म बांध के लखीम पुर गोलम बैठी खाय ले रहे थोड़े दिन हम भी उनके साथ गए तो वही भुने चना वो चना जबाने का अददात तक मेरी छूटी नहीं क्योंकि शुरुआत वही स्किया हम नहीं तो भगतों को बता देता हूँ भुने चना ले आना तो ले आते हैं भगत लोग भगत भी सौशता है भुने चना तो बच्पन में खाय जाते हैं या गुरू जी बूढे होईगे तो बहु भुने चना बहुत उमर हुई गे बजपन में खायत है तो अब जिन्दगी बेर खाएंगे भुने चना से ही तो इतना आगे बढ़े है भुने चना छोड़ देंगे तो रुक जाएंगे इस्पीड कम बहुत बहुत कष्ट उठा करके रमणी का श्रम खड़ा किया है उनको धन्यवाद दीजिए और कभी किसी को अगर वो डाट दें समझा दें कुछ कह दें कुछ बोल दें कुछ ब्रेक लगा दें नाराज मत होईए मुश्करा दीजिए उनकी बात में प्रेम से मुश्करा कर स्विकार करो और उसमें जो भी मोडिवेट करने वाला है करके अपने कारे को करते रहो रूठो मत ऐसे बुजर्ग माता पिता को बुजर्ग गुरू को और मेहनत करने वाले विकास करने वाले हमारे जो पहले वाले संत महत्मा हैं उनको धन्यमात दीजिए नमन बंदन विलंदन कीजिए ताकि उनका मनोबल बढ़ना चाहिए और आने वाली पीड़ी भी मेहनत करके आगे संस्था को ले जाए तब समझ लो आपको जीने की कलाई आज हमारे एक्षिश्य का फोना या सिशू पालदास का बोले गुर्देव बहुत करुणा भर के बोला वो 36 गड़ में शेवा कर रहे साल भर हो गया बोले मैं गुर्पुर्णिमा में आना चाहिए दर्शन के लिए आना चाहिए मैंने का आजा ना मैंने का आपके जो कौरडिनेट हैं देव करदास उन से भी पूछ लीजिए तो कुछ नहीं बोला बोला उन से क्या पूछो मना भी कर सकता है इसलिए डाइरेक्ट केंदर सरकार से आदेश ले रहा है उनने का आ जाना ठीक है दर्शन की बलिहारी गुरू जी तुप्टे वो सिश्वी महान है जो गुरू की साथ रहता है वो भी महान है जो गुरू से दूर उनकी आग्या के इंसान रहकर के संस्था की विवस्था को संभलता है और सभी को दर्शन करना भी चाहिए गुरु के साथ भी रहना चाहिए दर्षन की बलिहारी गुरुजी तुम्हरे दर्षन की बलिहारी गुरु जी तुम्हरे तरसन की परिहारी तुम्हेरे तरसे से लगा दो लंबी तान गाएक लोग ऐसे बोलते करते रहते तुम्हेरे तरसे से लंबा लगा यारे मैं वो गाएकों से भी लंबा लगा सकता हूँ तुम्हेरे तरसे संकत कटत है संकत बिकट है संकत निकट है क्रम मिठावत भारी गुरुजी तुम्हेरे तरसन की बलिहारी तरसन की बलिहारी गुरुजी तुम्हेरे तरसन की बलिहारी बार बार गुरू का दर्शन करो यह मस सोचना जिस पेंड को आज तुम देखते हो जिस प्रच्छ का आज दर्शन करते हो यह मस सोचना यह वही पेंड है आने वाले कल में इसमें नई कोपले निकल जाती है नई पत्ते निकलते हैं नई टहनिया निकलती है नए रूप में दर्शन देता है गुरु रोज रोज ताजा होता जाता है उसके अंदर भी नई कोपले निकलती है उसका आशिरवाद भी नया नया बिलता है इसलिए गुरु का दर्शन बार बार करना चाहिए बार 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 दच्यां भी दो बार बार दर्शन करो, बार बार शेवा करो, बार बार प्रसन हो जाओ, बार बार नमन करो, बंदन करो, विनन्दन करो, बार बार बंदगी करो, साहे बंदगी, बार बार उनके चरणों में प्रणाम बारम बार शद्गुरु दर्शन दी जो आवी ने गुजरात के भक्त भजन के वाध्यम से गाते हैं कि हे सद्गुरु बारम बार दर्शन आकर दे देना वो होश्यार है कोई नहीं कहते है बार बार दर्शन करने आऊंगा हो कहते है दर्शन देने आना हाँ चतुर है गुजरात का अदमी ऐसे ही बुद्धिमान होता है वो बोलता आप आजाना बार बार मेरे गुजरात में आजाना ताकि मेरी जिन्दगी में अज्ञान की रात नहो मेरी जिन्दगी में ग्यान का प्रभात ग्यान का सवेरा रोज नया बना रहे मेरी जिन्दगी अज्ञान के अंदकार में भटकने न पाए इसलिए बारां बार आ करके मेरे द्वार पर मेरे घर पर मेरे गुजरात में मेरे जिलों में दर्शन देना महीं हम भी बार बार दर्शन करेंगे आपकी सेवा करेंगे मेरे घर में चरण रखना पद्रोनी कर देना बड़ा प्रोग्राम भी कभी करूँगा लेकिन अभी पद्रोनी हो जाए एक घंटिक लिया जाना बार में बारसत गुरु दर्शन दी जो आवी ने प्रभु दर्शन दी जो आवी ने बार में बारसत गुरु दर्शन दी जो आवी ने बार में बारसत गुरु दर्शन दी जो आवी ने बार में बारसत गुरु दर्शन दी जो आवी ने बार में बारसत गुरु दर्शन दी जो आवी ने बार में बार में बारसत गुरु दर्शन दी जो आवी ने बार में बार में बारसत गुरु दर्शन दी जो आवी ने बारम बारसत गुदु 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 दर्शन दी जो आवी ने आज हमारा भाग जाग्या आप आवी ने दर्शन याप्या आज हमारा भाग जाग्या आप आमिने दर्शन दी जो आवी ने सोभा भक्ती के रूसाज सजावी ने वन्दन करिये सत्र गुरु तमने सेशन मावी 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 ने गुरु तमने सेशन मावी ने साहब बंदगी अभी आप दर्शन कर रहे थे हमारे छोटे गुरू की रूप में पोजिश्री गुरूमन देवजी जो की आश्रम के संचालक रहे उसके पहले आप दर्शन कर रहे थे पोजिश्री जमा देवजी के जो की इस आश्रम के गुरू महराज है हमारे भी गुरू है पहली बार वे अपने ये विल्चेर से आकर दर्शन दे रहे थे संचालक साइब भी खोश हो रहे हैं उनका मन गदगद हो रहा है कि हमारे शिशों ने बहुत डवलबमेंट किया है आरिजमेंट, मैनेजमेंट, डवलबमेंट सब कर रहे हैं देख रहे हैं मन ही मन मुश्करा रहे हैं और विशाल मंदिर की ओर जाने का मन बना रहे है श्मा मंदिर का दर्शन कर रहे हैं इस हाल जहां सत्संग हो रहा है इसका नाम गुर्मन देव हाल रखा गया है इस गुर्मन देव सत्संग हाल है उनकी नाम से इस हाल का नाम करण किया गया है इसका बोरडर लग जाएगा थोड़ी दिन में सब तयारी हो जाएगी और इस हाल में 32 पंखे का दान स्री मतीश शुमन गुपता रमेश गुपता स्री विकास गुपता विलास गुपता लखीम पुर्खीरी वाले शिटी के हमारे भक्त हैं गुरू के वो एक दान देने का संकल्पली है बहुत जल्दी देना चाहते थे मेने का एक मेहने बाद देगा एक मेहने बाद इसमें 32 पंखे आपको लगे ही दिखाई देंगे और ऐसी हावा चलेगी इसमें कुछ भगत तो उड़ भी सकते हैं इधर उधर छोटे छोटे बच्चे रुमाल उड़ जाएंगे शाडिया उड़ जाएंगी कुर्ता के नीचे का जजरा उड़ जाएगा बहुत बड़ी देन होगी हमारे स्रोता की रूप में श्री शुकदेव सिंग टिहुलिया की सरदार जी पधार रहे हैं बहुत सतसंगी हैं गुर्द्वारा के मुख्य प्रवंधक हैं मुख्या उनको मैं धन्यवाद देता हूँ और तानी बजा कर उनका उनन दन करेंगे वहे गुरुजी का खालसा वहे गुरुजी की फते कल भी वाये थे दर्शन किया था उनको कुर्शी पर बिठाईए और उनका स्वागत कीजिए आगे आजाईए यहां शोफा बुजरगों के लिए शोफा शाफ सुत्रा शोफा आने दिजे दच्छना भी ला रहे हैं गुरु को कुछ देना भी चाहते हैं गुरु द्वारा और गुरु द्वारा गुरु के द्वारा ही कुछ मिल सकता है बाकी और कहीं कुछ मिलता नह वहे गुरुजी का खाल्चा वहे गुरुजी की फते हमारे सभी शुर्टाओं को व्याशकादी धन्यवाद दे रही है आईए सत्संग को आगे बढ़ा देते हैं धन्य हो महान साइब साइब पहिले जनम पूत का भया बाप जनमिया पाँचे बाप पूत की के राद ये अच्रज कोई काचे शंतो बोले ते जग मारी कबीर कहते हैं जम मैं बोलता हूँ लोग मारने दोड़ लेते हैं नाराज हो जाते हैं देश के अंदर बहुत अच्छा बोलने वाले शत्य बोलने वाले लोग उनको अधिक दिन जीने नहीं देखते हैं घर के अंदर भी शही बात बोलने वालों को लोग अलग थलग कर देते हैं आश्रम और गुर्द्वारा में भी सही बात द्रड़ता के साथ बोलने वालों को कमेटी से धिरी धिरी बाहर कर देते हैं लोग फड़ इकटे हो जाते हैं उसी में नोच घसोट भी करते रहते हैं लेकिन याद रखना जहां सत्य है वहीं शांती और सम्मान निवास करता है और वहीं विकास और उन्नती निरंतर होती रहती है इसलिए अपने माता पिता का भी सम्मान करो बड़े भाई का आदर करो और वहीं जो सही बात बोल रहे हैं उनकी बात को बुरा मत मालो कितने भाईयों में देखा गया है अपने बड़े भाई से इतना नाराज है कि उसके पास आते भी नहीं बेटते भी नहीं, सुनते भी नहीं उनका सबसे बड़ा दुश्मन उनका भाई ही थोड़ा गम खाना भी शिखो रिक्षे वाले से भी तुम मेल बना कर यात्रा कर लेते हैं मल्ला से भी मेल बना करके नदी पार हो जाते हैं बस वाले से कंड़क्टर से मेल बना कर टिकट लेकर बैठकर लखनो उसे लखील पुरा जाते हैं अपने भाई से भी मेल बना और मेल अगर कम रहता है कुछ सभाव से ही मेल नहीं खा रहा है तो भी कम से कम बोलचाल रखो प्रेम रखो और ऐसा क्यूं होता है जहां पर गलतियां लोग बहुत करते हैं मन में बेवानी है चालाकी है छल है कपट है उल्टा बल्टा बरताओ है वहीं पर ये दोरियां बनती है कभी भी लालच मन में आने मत दो तुमारा कुछ बिगड़ने वाला नहीं कुछ खोने वाला नहीं तुम जिन्ता क्यों करते हो जो तुम नहीं कर सकते हो तुमारा भागी करके दिखाता है याद रखना शारा कंट्रोल तुम नहीं करते हो तुमारे पुर्व जनम की पुन्य वो भी तुमारे साथ में सहारा देते कई बार तुम कहते हो अरे मैं तो सोच भी नहीं पाया मेरे भाग ने कमाल दिखा दिया मेरा ये काम बन गया भाग भी साथ देता है और जिसका भाग प्रचंड होता है किसका जिसके पुर्वजनम के पुन्ड बहुत होते है शतकर्म बहुत होते है जो आत्मा पुर्वजनम में बहुत भक्ती करके आई है जो बहुत सत्संग करके आई है और सत्संग्यों की सेवा किया है भंडारा किया है गुर्द्वारा बनाया है आश्रम बनाया है धर्मशालाएं बनाई है भंडारे किया है लंगर चलाए है वो आत्मा जिसने नेत्रत किया है वो आत्मा इदि कभी-कभी इस जनम में बुद्धी कम भी लडाती है फिर भी उसका भाग जो है रास्ता निकालता है एक सजन कह रहे थे कि मैं कभी-कभी कुछ बातों को सौचता ही नहीं हो लेकिन मेरा भाग मेरी रच्छा करता है मेरी किश्मत इतनी अच्छी है मैं कभी-कभी पुर्शार्थ से अपने दिमाग से गलत रास्ता भी चुल लेता हूं लेकिन मेरी किश्मत इतनी बुलंद उस राष्टे को आगे से रोक देती है फिर मोड कर सही राष्टे पर लाती है तुम कभी-कभी गलट डिसिजन ले लेते हो जीवन में बहुत बड़ी बात लेकिन तुमारा भाग बाग उस डिसिजन में तुमको आगे नहीं बढ़ने देता है फिर मोड के उस सही राष्टे पर लाता है इसको कहते हैं शाव भाग के साली हो लाओ तुम कभी-कभी सौच लेते हो कि अरे छोटी-मोठी नौकरी मिल जाए बस ठीक है लेकिन वो नौकरी नहीं मिलती है क्योंकि तुमारा किश्मत जादा बढ़ा है इसलिए छोटी नौकरी नहीं मिलेगी आपको क्यों ? क्योंकि भाग उसे बड़ी नौकरी मिलनी हैं इसलिए छोटी मिल जाखी छोटी फस जाओगे तुम फेर वहां रुक जाओगे अटक जाओगे इसलिए बहुत दूर जाना है बड़ी मिलना है कभी कभी तुम कोई प्लाट खरीदना चाहते हो बड़ी मसकत करते हो और शिटी में प्लाट मिल नहीं पाता है जहां लेना चाहते हैं लेकिन एक महिने बाद उससे अच्छा प्लाट आगे से भुलाकर लोग तुमको देते हैं कि ये लेलो उससे बड़ा उससे सस्ता उससे अच्छा तो तुम कहते हो कि भाग साथ दे रहा है जब तुमारी मेहनत शफलता न दिला सके तुमारा चिंतन तुमारा डिसीजन तुमारा एक्षन तुमको सक्सेश के सिखर पर न पहुचा सके और अजानत कोई घटना तुमारे जीवन में ऐसी घट जाए कि शफलता का द्वार खोल जाए और भारी शफलता मिल जाए तो समझ लेना ये तुमारे पुर्व जन्व के पुन्यों का प्रभाव है अन्था इसा होने बहुत बड़ी बात है यदि आपकी जीवन में किसी लच्छ में किसी राह में बाधा आती है उसमें कुछ आपके लिए बड़ा होने वाला है अब उसमाधा से उबी डूबी मत गवराईय मत कुछ नया कुछ बड़ा होने वाला है किसी शहर में मुझको एक साधू ने छोटा सा आस्रम दान दिया दो साल बाद उसका मन बदल गया बुलाब नहीं दूगा तो एक दिन मैंने सोचा इसमें चार लाख रुपे खर्च हो गए मेरा समय भी खर्च हुआ अब इसका मन बदला है उसके मौह आ गया बुलाब अपने नाती को दूगा तो मैंने का जय हो स्रीच हमाते हो कि कुछ बड़ा होने वाला है छोड़ दिया उस दिन से वहाँ कभी गई ही नहीं रुपे भी छोड़ दिया जो सामान था छोड़ दिया उसका कभी देखने नहीं गई अब हुआ क्या उसको छोणते ही हम फिरी हुई फिरी होते ही बड़ा प्लान तैयार हो मेरे सामने अंतरात्मा की आवाज उठी की तुम कहां इसमें फसने जा रहे थे तुम इतने विश्व की महत्मा हो तुम इसके लफड़ें कहां फस रहे थे अरे प्रभू तुम विश्व नात हो तुम कहां ये एक नात में फस रहे थे और फिर अंदर से ऐसी आवाज आई कि तुम पंडाल बनाओ, माईक खरीदो वीडियो केमरे लो, ट्रक लो गाउं गाउं जाके प्रवचन करो वो सब मैंने सोचा एक साल में सब हो गया गाउं गाउं में प्रवचन करने लगे किसी एक आश्रम में तुम फस जाओ एक गुर्दारे में फस जाओ एक संस्ता में फस जाओ तो ऐसे हो गया जैसे किसी जवा की नीचे, किसी पात्र की नीचे दीपक को ठांक दिया गया और उससे तुम बाहर निखल जाओ तो तुम्हारा उजाला पुरे वर्ड में फैल सकता है पुरे वर्ड में फैल गया बुले सगुर्देवा की जैव फिर मुझे कुछ लोग एक दूसरे परदेश में मिले बुले यहां स्रम बना तो हमने का चलो ठीक है बनाओ वहां भी कुछ बाधाई तो हमने का बहुत बढ़ी आई इससे भी बढ़ा कुछ होने वाला है लगण तो हम उदर से भी स्चिमट लिए पीछे हटे उससे बहुत बढ़ा कुछ हो गया फिर राजधानी के पड़ो से एक आश्रम बनाए फिर मन वहां से भी हटा फिर राजस्थान में भी एक आश्रम बनाए फिर मन वहां से भी हटा वो सब आश्रम है हमारे पास है पर मन हटा हुआ यह आश्रम था यहां भी हम रहते हैं देखते हैं ठीक है लेकिन मन में पूरा लगाव नहीं है इसके प्रतिवना मन हटा हुआ है यहां से भी हटा है सब जगे से हटा है तो फिर कहां डटा है डटने वाला है क्या ऐसा डटने वाला है कुछ बहुत बड़ा होने वाला है क्या होने वाला है कोई बहुत बड़ी तीर्थ नगरी में बहुत बिशाल आश्रम बनने वला है जहां पांच लाख भक्तों का लंगर चले पांच लाख भक्त एक साथ लंगर में खाएंगे भोजन दाल चावल सबजी रोटी खीर पूडी हलुआ छकेंगे और बेटरी गाड़ी से डाल चावल लद के जाएगा पंगत के बीच में बेटरी गाड़ी ले जाएगा जिसमें पांच पांच कॉंटल चावल लदा होगा चार चार लोग बटेंगे पूरा रोड बनी होगी उसमें पंगत दोनों तरफ चल रही होगी और उसके बीच में मैं भी घूमूगा मैं भी किसी किसी को पूरी दूँगा खलुआ दूँगा बाटी दूँगा और बहुत बड़ा होने वाला है कहां होने वाला है ये नहीं बताऊँगा होने वाला है क्योंकि आप अगर सुई पा गए और उसको मुठी में मजबूती से पकड़ दिया तो याद रखना फिर सुई ही पकड़े रहोगे अगर मुठी खोल दिया सुई दूसरे के पास आ गई तो तुम्हारे मुठी में कुछ बड़ा आने वाला है खुल गई मुठी है और कुछ लोगे आप इसलिए कहीं लालच में भी मतपसो भगवान कर्ष ने जब सिशुपाल का बद किया सिशुपाल के बेटे महीपाल ने सोचा भगवान इस राज सत्ता को लेने लोगवान ने कहा सिशुपाल की पुत्र महीपाल चिंता नकर आओ इधर उनको तिलक लगाया राज सिंगहसन पर बिठाया बले ये सासन आपकी पास ही धाएगा मुझे यहां से सुई नहीं चाहिए फिर कंस का बद किया उगरशेन ने कहा कंस के पिताने क्रशने तुम इस गद्दी पर बठो क्रशने कहा नहीं नाना जी ये गद्दी आपकी पुत्र कंस की है कंस की पिता ही इस पर बिराज़े मैं इस सिंगहसन के लिए नहीं आया हूँ मैं तो आतंक खत्म करने के लिए आया था आतंक खत्म मुझे कुछ बड़ा करना है बहुत बड़ा करना है इसलिए इसमें फसने वाला है की उचाई पर बढ़ता चला जा जैर भग्मान श्री राम ने बाली का बद किया अंगत को यू राज बनाया तिलक लगा दिया शुग्रिव को राजा बना दिया शुग्रिव ने का प्रभू मेरे राज जी में चरण रखो बुलिन नहीं मेरे पिता ने बनवास दिया था राज जी में जाने के लिए नहीं कहा था रामन का बद किया, कुम्ब करन का बद किया, भीविशन को राज तिलख कर दिया शुक्ग्रिव से कहा, हनुमान से कहा, लच्ष्वन से कहा जाओ इनको राज सिंगासन पर लंका में बिरासमान को बोले आप पधारोना लंका विविश्रण मैं आपके लंका नहीं जा सकता ये युद्धिन करना होता तो यहां आता भी नहीं ये तो आतंक को खत्म करने के लिए रामण का बद करने के लिए मुझको आना पड़ा है अन्य था मैं आता नहीं तो भीविशन ने एक बात पूछी गुप्त रूप से रामयन में लिखी हो या न लिखी हो पर गुप्त पूछा कि एक बात बताओ आप युद्ध करने के लिए यहां आये थे लेकिन आप अपनी सेना में मनुष्यों की सेना क्यों नहीं लाए रीच भालू बानुरों की सेना लाए बोले मनुष्यों की सेना अगर हम लाते तो हम हार जाते बोले कैसे बोले लंका पहुंचते पहुंचते यहां का सोना देख करके उस सब लालच में फस जाते हैं और रामण बोल देता सब को एक एक किलो सोना दूँगा तो ये मनुशिन नालायक उसी के पच्छ में खड़े हो जाते हम पर भारी पढ़ जाते हैं इसलिए में मनुश्यों को नहीं ले लाए याद रखना सफलता के लिए आपको ये भी सोचना है किसको साथ में लेना है किसको नहीं लेना है और सफलता किसी पददिकार को प्राप्त करना ही सफलता नहीं है धन दौलत को प्राप्त करना सफलता नहीं है और किसी गद्दी को प्राप्त करना ही केवल सफलता नहीं है असली सफलता है लोगों की दिलों में प्रेम को प्राप्त करना, सम्मान को प्राप्त करना, दिलों में अस्थान बना लेना, ये सबसे बड़ी सफलता है बगवान राम कहते रीच भालू बानर के लिए सोना चांदी का महत्त ही ले इसलिए इन्हीं को लाया हूँ इनको लालच नहीं दिया सकता क्योंकि ये सोना शांदी पहनते ही नहीं और जानते भी नहीं वस्तों में जो वेक्ति ये छुदर चीजों का मुल्ड नहीं सबस्ता है और छुदर चीजों के लिए मन में लालच नहीं रखता है वही विक्ति आपका सही साथ दे सकता है और अंत तक आपके साथ को निभा सकता है लालची आदवी बीच में लालच में फस करके तुमको कहीं बहुत गहराई में फसा देगा इसलिए ऐसे लोभियों का साथ छोड़ देजिए विश्वास मत कीजिए साहिब बंदगी बोरने सकल शंत गूरू जन जो समेझा रही है ये चरचा भुलाना महा मुड़ता है बड़े भागी से मानों जीवन मिला है वाह बड़े भागी से मानों जीवन मिला है छुद्र कागज के टुकड़ों के लिए मानों ता छोड़ देना मनुसिता का त्याक कर देना ये घाटे का सौदा है ये बड़े भागि से मनस्जियों मिला है ये पैसा रुपिया ये कोई बहुत बड़े भागि की बात नहीं आता है जाता है मिलता है छूटता है और कितना ही पैसा हो जाए जब सोगे तो एक ही बेट पर सोगे जब तकिया सिराने लगाओगे एक तकी अलगाओगे, खाओगे तो दो-चार रोटी ही खाओगे, ऐसा नहीं कि आप पैसे वाले तो सो रोटी खा लेंगे, आप पैसे वाले तो दस बेट पर सोएंगे, टांगे फैला करके, आपकी लंबाई ही नहीं है, आप पैसे वाले तो बीस गाड़ी में एक साथ कि आपको मनुष्य का जीवन नहीं मिलेगा क्योंकि आपने मनुष्यता को त्याक किया है बले सद्धुर्देवा की जैए बड़े भाग से मानों जीवन मिलाए नीररथक बिताना महा मुधताए ओहो धन्यो साहिब बंदगी साहिब बंदगी मैंने लीची और चीकू के पेड़ों के बारे में लगाने के लिए सूचना आज दिया था जार खंड गुड़ा जिले से चंजोरा गाउं के निमाशी श्रीमान अरुण शाह स्रीमती संगीता देवी शाह ने निवेदन किया है कि ये बेड मेरी वोर से नर्सरी से खरीद कर आप मंगाईए इसका पेमिंट मैं करूंगा आपकी सद्धा दिर्दो मैं निवेदन करूंगा कहा गुड़ा है कहा जार खंड है कहा अरुण साह रहते कहा संगीता देवी साह उनकी पतनी रहती है दोनों प्रवचन सुन रहे हैं और एक दिन उन्होंने सत्संग भी करवाया था अरुण साह तुम धन्य हो तुमारी आस्था को कौन जान सकता है कौन पहचान सकता है तुमारी श्रद्धा को मैं धन्य बाद देता हूँ चार जून को आपका सत्संग हुआ था और आपने राशी भेज करके यहां बंडारा भी किया था आज वे चीकू और लीची के पेड़ का खर्च देंगे लिखके आया हमेरे पास गोड़ाद मैसेज आ गया तुरंत ये सेवा मुझे दीजी आप वाह धन्य हो और एक सज्जन डिष्टिक महिनपूरी जिला महिनपूरी उत्तरप्रदेश गोबिंदपूर हमारे पुझी स्री संचालक साहब जी आ रहे है स्री महेश कुमार राजपूर्थ माधूरी देवी राजपूर्थ कार्तिक राजपूर्थ कुमारी योगिता राजपूर्थ आने दो आने दो अमान साहब है हमारे आश्रम के मुख्य को ठारी यनोंने आश्रम को बनाने में अपना समय दान, बुद्धी दान, स्रम दान किया है आज वह दर्शन देने के लिए तीनों मूर्ती ये तीसरी मूर्ती आगए मैं पहचान नहीं पाया सामने ले जाइए उसके पाद जोर से ताली बजाकर, हाँ जोर से अलिनंदन, वाह देखे ये बुजरओं का सम्मान जहां होता है जहां ब्रद्धों का अधर होता है जहां पर फाउंडेशन खड़ा करने वालों का सम्मान होता है, याद रखना वहां का विकास कभी रुखता नहीं है उन्नती कभी रुकती नहीं है और जिसके घर में बुढ़े दादा दादी और मावात का अपमान होता है और जिस आस्त्रम में गुरुओं का अपमान होता है वो आस्त्रम का उस घर का बिना सो जाता है इसलिए बड़े बुढ़ों का सम्मान करो उनका आदर करो धन्य हो श्रीयवान सहब जी आशिरवात साहिब बंदगी मुस्कराइए दन्य हो लगाईए उनकी ऊपर दर्शन की बलीहारी भुरुजी तुम हड़े दर्शन की बलीहारी नहीं दर्शन कि बलिहारी दर्शन दर्शन की बलिहारी दर्शन की बलिहारी दर्शन की बली हाँ दीनों ने मेरी फिकर किया है कि अगर इस पौधे को समान ले गए तो इतनी चाया करेगा एक पौधा वरड के लोग सान्ती पाएंगे बहुत महनत किया हिनों ने इनको दूद मिल जाता था मेरी लिले आते थे 25 साल पहले दूद भी कम था कहीं मलाई मिल गई मुझे देते तुम खालो मैंने कहा नहीं नहीं आप खाओ कपड़ा सही मिल जा तो मुझे देते थे तुम पहन लो तो हमने कहा नहीं नहीं मुझे को अच्छा कपड़ा पहनाया है अब मेरा फर्ज है कि इनको जिन्द भी भर कपड़ा पहनाऊ अब इनका सम्मान करूँ हम सम मिल करके इनका आदर करेंगे क्योंकि जो हमारे सिस है इनको भी याद रखना चाहिए कि इन लोगों ने हम को तयार किया है तब हम तुम को मिले हैं अब तुम लोग इनकी सेवा करो तो हम खुश हो जाएँ दास नियम सहार, सैयम सहार, अनुभाव दास, परवीन दास, पुरसान दास, शिश्वाल दास, देवकर दास, तिलक दास, फिरत दास, द्वारिका दास, रादे स्याम दास, सेवक दास, बोदकर दास, रामपाल दास, दास में दास, चुना मनी दास, शीतल दास, चंदरपाल क्या बात धन्य हो दर्शन की बलिहारी गुरुजी तुम्हरे दर्शन की बलिहारी प्रेम की गंगा बहाते चलो बैठो सब बैठ जाओ बिराजो 27 दिन लगातार हो चुके प्रवचन चलते चलते आज सभी महानपुर्शों ने दर्शन की ब्यासगादी पर 27 दिन हमारे सुकदेव सिंग भी पधारे लहरपूर की भक्त अमीन नगर महम्दी की भक्त भी आए आज महिनपुरी जिलेशे आनलाइन प्रोग्राम की मांग आई है स्री महेशकुमार राजपूत माधरी देवी राजपूत पत्र कार्तिक राजपूत पत्री योगडिता राजपूत पिता सुरगी स्री वीरेशकुमार राजपूत की अस्मर्ती में सुखद सत्संग और धंडारा आश्रम में करने के लिए ग्यारा हजार की राशी आपने भेजा है गुरु की दच्छना भी भेजने वाले है दच्छना भी भेजेंगे धन्डवाद देता हो महेश भेया आप आना भी आश्रम मैनपुरी का अच्छा भक्ती में अस्थान आ रहा है मैनपुरी आगे नंबर ले रहा है आजमगड़ आगे ले रहा है सुल्तानपुर ले रहा है लखीमपुर भी ले रहा है सीतापुर ले रहा है बारवंकी ले रहा है लकनव, राइबेली, उन्नाव ये नंबर ले रहे हैं हर जिले वालों को नंबर लेना चाहिए वहाँ बड़ी बड़ी नंबरी लोग बैठे हैं नंबर नहीं लेते हैं सोचते रहे दाते हैं सेवा करो सेवा करो सेवा ही तुम्हारी उन्नती का द्वार खोलेगी सद्गुरु कबीर शाहिद कहते हैं पुत्र को संभालो पुत्री को संभालो जब वो ये दोनों बड़े होंगे माता पिता बनेगे तो कितने महान माता पिता बनेगे और अपने पोता पोती को भी संभालो आज जो पोता है कल वही पिता भी बनेगा ध्यान देना चाहिए बच्चों को अच्छे संसकार दीजी सुन्दर सभाव भी बनाईए आप सभी का जीवन मंगल में हो आज के आयोजग महान भक्त स्री मद्यप्रदेश के निवासी गुना डिश्टिक जहां पर राष्टपती के भाई स्री राम सुरूप कोबिंद जी रहते हैं जिनोंने दो वर्ष पहले मेरा सत्संग गुना में करवाया था और वहाँ पर राष्टपती से उन्होंने मोबाईल से बात भी कराया था असिरबात बिला था राष्टपती को वहीं के निवासी प्रदीप ओजा भावना ओजा, चंचला ओजा, मोहित ओजा स्री मान सिव नाराण ओजा विमला देवी ओजा संपुर्ण ओजा परिवार को हीरो हांडा सर्विश्यंटर आपका गुना में है आपकी और से आज का आनलाइन सत्संग और भंडारा हो रहा है जिसके लिए 11,000 की राशी आपने भेजा है गुरु दच्छिना 3100 संतों की दच्छिना 2100 की राशी भेजा है आपको बहुत-बहुत सुब कामना करता हूं आशिरवाद देता हूं और बहुत से लोग पूशते ही गुरु पुर्णिमा कहा होगी मैं आपको बता देता हूं एक जुलाई से लेकर पंदर जुलाई तक एक जुलाई से लेकर पंदर जुलाई तक गुरु पुर्णिमा की उपलच्छ में पंदर दिन गुरु दर्शन, गुरु दिच्छा, सुखत सत्संग, योम भंडारा कोरोना संक्रमन को ध्यान में रखते हुए पंदरा दिन गुरु पुरु पुरु दिमा मनाई जाएगी पंदरा दिन ये विश्छु कल्यान आश्रम में सब भक्तों को छूट दी जा रही है पंदरा दिन में, अलग-अलग दिनों में आप आते रहिए, दर्शन करते रहिए, आसिरवान लेते रहिए गुरु पुरु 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 मनाते रहिए और एक जुलाई से यहाँ पर गुरु की करकमलों से दीप प्रजुलन भी किया जाएगा रोज उसके लिए शुक्पाल जी विवस्था कर लेंगे एक जुलाई से और अठारा जुलाई से ले करके अठारा जुलाई से ले करके आठ अगस्त तक गुरु पुरु पुरु निमा की उपलच्छ में दर्शन कोटा राजस्थान में देने की संभावना है कोटा में ताकि वहां मद्यप्रदेश, महाराष्ट, गुजरात सौराष्ट, मारवार, मेवार, दिल्ली, हरियान और पंजाब और 36 गठ और साथ में आसपास के प्रदेशों के लोग आसानी से आसके क्योंकि ऊजयन कोटा एक जंगसन है कोटा फोर लेन है और कोटा बहुत बड़ा शहर है एईउकेशन हब है और कोटा जेपुर के बाद बहुत बड़ी शिटी मानी जाती है आने में सुरिधा है यातायात के संसादन बहुत अच्छे है इसलिए कोटा में 18 से सुखत सत्संग भंडारा प्रारंब हो जाएगा और कोटा में गुर्दिच्छा भी प्रारंब होगी और कोटा में बहुत सुन्दर गुरु महराज प्रवचन भी देंगे साथ में जो भक्त गणाएंगे उनको गुर्दिच्छ में 18 जून से ही दर्शन प्रारंब हो जाएगा आशिरवाद प्रारंब हो जाएगा इसलिए 18 जून से आप कोटा राजस्थान आश्रम आवली में आ सकते हैं और एक जून से लेकर 15 जून तक विश्व कल्लाण आश्रम लखीम पुर्खीरी उत्तर प्रदेश में आ सकते हैं जिनके गाउं में कोरोना नहीं है और जिनको खुद कोरोना नहीं है वही लोग आएगे और जिनको कोरोना है वो नहीं आएगे और जिनके घर में कोरोना है किसी को वो भी नहीं आएगे और दूर से दर्शन करेंगे चरण नहीं शूएंगे चरण आमरत नहीं लेंगे गुरू के माला गलम नहीं पहनाएंगे प्लास्टिक माला लाएंगे ये फूलों की माला भी लाएंगे हमारे संत को दे देंगे वो मुख्य गुर's पुरुणिमा का आयूजन का दिलांक चौवीस जुन है 24 जुन को नहीं 24 जुलाई 24 जुलाई देखो भूल भाल हो जै समाल लेना 24 जुलाई को गुर्पुरुणिमा का दिवस है गुर्पुरुणिमा महत्सो है पूरे देश बिदेश में मनाया जाएगा गुरू की महिमा है लेकिन अपन लोगों ने इसको पूरा महीना भर से ज़्यादा समय रख दिया ताकि एक साथ भीड न हो रहने ठहरने की व्यवस्था भी सही बनी रहे ठीक से दर्शन भी मिल सके और कोरोना का नियम गाइड लाइन भी पालन हो सके लोग एक दूसरे को सट न सके इसलिए ऐसा इंपजाम कर दिया गया क्योंकि गुर्देओं तो वही आपको दर्शन देंगे तो गुर्पुरुनिमा की उपलच्च में ये दर्शन प्रारंब हो रहे हैं करपया तयारिया कीजिए आने के लिए अपने अपने निजी वहाण से आईये तो सबसे अच्छा है यदि वहाण आपके वास उपलब्ध नहीं है तो एन एन प्रकारेन आजाये लेकिन आपका निजी वहाण हो या किरायसे वहाण ले करके आजाएं कार किराय से ले ले, जीप ले ले, कोई गाड़ी ले ले, ताकि उसमें राज्ते में आपको किसी और से संपर्ग नहीं हुआ, किसी को छुएंगे नहीं, कोरोना का संक्रमन नहीं लगेगा, सुरच्छित आप यहां पहुँचेंगे, और गुरु के निकट जब पहुँचें तो मौश्क लगा ले, और गुरु से दूर बैठें, तो मौश्क घटा दें, आराम से सांस लें, आक्सीजन ले, क्योंकि हर समय मौश्क नहीं लगाना है, जब दूर बैठना है, भीड में रहें तो मौश्क लगा ले, साहिब बंदगी बोले, आज ही शूचना प्रशारि से 15 जुलाई तक विश्क ल्यान आश्रम में, 18 जुलाई से 8 अगस्त तक, देखो, बहुत बड़ी बात है, जोन जुलाई समस्ते रहना, उल्टा पल्टा बोलूँगा, शुधार लेना, हाँ, ये दर्शन का कारिक्रम होगा, बोल दिया गया है, गुरु प्रोणमा के उप इक्रम चलेगा, शाहब बंदगी शाहब बंदगी शाहब बंदगी शाहब बंदगी वहे गुरु जी का खालसा वहे गुरु जी की מפेश सर्वे भवन्तु शुखिना सर्वे संतु निरामया सर्वे भट्राणि पस्चन तुमा कस्चि जुख्भाव भई सुखि बसे संसार सब शुखिया रहे न कोई ऐसी मेरी भावना पूर्ण करो प्रभु सोई